एक तरफ जहां दुनिया भर इस्लाम धर्म और शालीन लिबास पर निरंतर हमले हो रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ इस्लाम का प्रसार भी तेजी से हो रहा है। एक फरवरी यानी आज दुनिया भर में वर्ल्ड हिजाब डे मनाया गया। दुनिया भर की महिलाओं ने विश्व हिजाब दिवस पर हिजाब पहनकर मुस्लिमों के साथ एकजुट प्रदर्शित कि 2013 में शुरू हुआ विश्व हिजाब दिवस दुनिया भर में मुस्लिम महिलाओं के प्रति एकजुटता दिखाने के लिए मनाया जाता है। हिजाब का इस्लाम में बहुत महत्व है। इस्लाम हर महिला को अपना सिर ढकने की इजाज़त देता है और दुनिया भर के मुस्लिम महिलाएं, बच्चियां हिजाब पहनती हैं। वैसे तो मुस्लिम महिलाएं पहले भी हिजाब पहनती थीं, लेकिन हिजाब पहनने का दौर कुछ ज़्यादा ही चल रहा है। दुनिया में जितने भी मुस्लिम देश हैं, जैसे मलेशिया, इंडोनेशिया, तुर्की, सऊदी अरब, कुवैत, ओमान, दुबई आदि, वहाँ सभी महिलाएं गर्व के साथ हिजाब पहनती हैं। वे हिजाब पहनकर ही अपनी नौकरियों पर जाती हैं। वहाँ की डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, नर्स कोई हिजाब पहनती और अपने काम के इस्लाम को नहीं जोड़ती हैं। इस्लाम में हिजाब पहनना, सिर ढकना, शालीन कपड़े पहनना बताया जाता है और मुस्लिम महिलाएं ऐसा करती भी हैं। Bureau report, Pal Pal news.